भाषण नहीं करेंगे, हम रोड पे उतरेंगे।
रामगढ़ की रक्षा के लिए, रामगढ़ को बचाने के लिए हमको जो काम भी करना पड़ेगा उस काम को करेंगे और वैसे लोगों को मुंहतोड़ जवाब देंगे।
हमारा व्यापारियों बंधु का कंधा क्यों इस्तेमाल कर रहे हैं?
वो पूर्व विधायक की राजनीति नहीं है, ये नाश नीति है।
हम सभी व्यवसायियों की तरफ से बोल रहे हैं कि हम लोगों ने किसी तरह का उनको घूस नहीं दिया।
अगर पेट की बात आई तो हर हद, हर चीज़ पे हम लोग तैयार हैं।
शंकर चौधरी आंदोलनकारी नहीं है, वो विनाशकारी आदमी है।
जैसा कि आप अभी देख रहे हैं, अभी हम मौजूद हैं रामगढ़ के ट्रीट होटल के सभागार में और यहाँ पर एक ज्वलंत मुद्दे पर रामगढ़ के वीआईपी दिग्गजों की बैठक है। लेकिन ये दिग्गज यहाँ पर कोई नई मंथन के लिए नहीं आए हुए हैं, अपनी समस्याओं को लेकर यहाँ पर पहुंचे हैं, अपनी पीड़ा को लेकर आए हैं। और ये पीड़ा सिर्फ इनकी नहीं, पूरे रामगढ़ वासियों की है। पूरे रामगढ़ के आम अवाम और खास लोग तो यहाँ बैठे हुए हैं, आम अवाम और खास की ये परेशानी है जिसको लेकर आज यहाँ पर एक बैठक की गई है। रामगढ़ छावनी परिषद के मुख्य अधिशासी अधिकारी के ऊपर में घूसखोर होने का आरोप लगा दिया गया है कि 50 लाख रुपए का वो घूस लेते हैं। एक ईमानदार व्यक्ति अगर काम भी करना चाहे तो काम कैसे करे? एक व्यक्ति जो रामगढ़ छावनी परिषद में सब्जी मंडी दिलवाने का आंदोलन करता है, चलिए उनका आंदोलन सही हो, ताला भी तोड़ता है। सेना जो हमारा जो आर्मी जो सैन्य यहाँ पर है, एसआरसी पीआरसी दो दो सेना है, उसको जो हमारे शौर्य को बढ़ाता है उसको खुले तौर पर चुनौती देकर ताला तोड़ डालता है, इतनी बड़ी गुस्ताखी करता है और उसके बाद आम आवाम और खास को परेशान करके नोटिस चिपकवा देता है। और वो भी क्यों? क्योंकि वो सीओ के ऊपर में एक आरोप लगा दे रहा है कि आप घुसखोर हैं, तो अपने दाग को हटाने के लिए तो वो लोगों को परेशान तो करेंगे। वो जनता का समर्थन मांग रहे हैं, लोगों से समर्थन मांग रहे हैं कि आप हमारे साथ आएं और बताएं कि क्या हम दागदार हैं। अपने दाग को हटाने के लिए जो इतने बड़े ओहदे पर पढ़ लिख कर आया है, कोई कोई वो जाहिल व्यक्ति नहीं है, पढ़ लिख कर सोचा समझा हुआ, उसका चिंतन में संतुलन है, वैसा व्यक्ति पद पर विराजित हुआ और वैसे व्यक्ति के ऊपर में इतना गंभीर आरोप, और वो आरोप इन लोगों के द्वारा लगाया गया, इन लोगों के माध्यम से लगाया गया है कि ये लोग उनको घूस दिए हैं। घूस देने वाले लोग यहां पर मौजूद हैं जिनको नोटिस की गई है। हमारे साथ एक बुजुर्ग बड़े भाई साहब हैं, क्या घूस दिया आपने?
ना ना, मेरे मैंने एक रुपया भी नहीं दिया। ये ये बातें जो हैं ये गलत इंसान के द्वारा की जा रही हैं और अगर घूस देने और लेने वाले साबित हो जाएं तभी ना उनका बात सच होगा। ये सारा झूठी बातें को शहर के अंदर दहशत फैलाने के लिए करने का ये गलत नीयत है।
लाखों की आबादी वाला रामगढ़ और हर हर बिल्डिंग जो है ना यहाँ पर छावनी परिषद के कैंटोनमेंट बोर्ड का जो 1924 का अंग्रेजों के वक्त का जो गुलामी की जंजीर में हम अभी जी रहे हैं, उस वक्त का यह कानून है और उसको मुंह चिढ़ाता है। चाहे वो आपका मकान हो, मेरा मकान हो, या यहाँ बैठे सब लोग हैं, सबका मकान मुंह चिढ़ा रहा है। तो क्या सब लोगों ने घूस दे दी? क्या सब लोगों ने एक एक लाख रुपया दे डाला? तो एक लाख के हिसाब से एक लाख आबादी को मल्टीप्लाई कर ले तो कितना हजार करोड़ रुपया हो जाएगा, कितना पैसा घूस ले लिए सीओ साहब। अमरेश गनक जी यहाँ पर मौजूद हैं, क्या लगता है आपको? इनके ऊपर आरोप, बहुत गंभीर आरोप लगा रहा है और बहुत गंभीर आरोप के बाद अपने आप को पाक साफ करने के लिए आप लोगों का समर्थन मांग रहे हैं।
नहीं, ऐसा नहीं है कि कोई भी हम लोगों ने इनको ना घूस देने का कोई काम नहीं किया है, कभी दिया ही नहीं है। सारे जो आरोप है वो मनगढ़ंत है और उनका अपना सोच है। हम लोग किसी तरह से, हम सभी व्यवसायियों की तरफ से बोल रहे हैं कि हम लोगों ने किसी तरह का उनको घूस नहीं दिया है।
तानाशाह है क्या वो?
अभी से तो ये लग तो रहा है कि तानाशाही वाला ही रवैया अपना रहे हैं। ये तो रामगढ़ के विकास तो नहीं, विनाश पुरुष तो जरूर कहलाएंगे।
छावनी परिषद के सीओ के बारे में बोल रहे हैं।
नहीं नहीं, उनका वो तो तानाशाह क्या है।
लेकिन हम आपके ऊपर एक तगमा जरूर लगाएंगे। आप पे दाग लगाए तो आप अपने दाग को स्वतः धोने का काम करें, स्वतः धोएं। लोगों का समर्थन आपको मिल रहा है, आप आम लोगों को परेशान ना करें। 400 लोगों को नोटिस चिपकाएं और आपने बयानबाजी की है कि हर लोगों के पास जाएंगे और हर लोगों को नोटिस करेंगे कि बहुमंजिला इमारतें विकास के पैमाने को तय करती है। ताइपे, वर्ल्ड ट्रेड सेंटर और बड़े-बड़े बिल्डिंग्स का नाम जहां आता है तो उस देश की स्थिति बयां हो जाती है कि हम बड़े विकसित जगह पर हैं। और यहां पर बिल्डिंग को तोड़वाने की साजिश। सर्वेश जी हैं, बताइए सर्वेश जी, ऐसे लोगों के साथ एकदम सख्ती वाले रवैये में क्या होना चाहिए?
बिल्कुल समाज को सभी को इनका बहिष्कार करना चाहिए। ये बिल्कुल कहीं से समाज के हितैषी नहीं है। धन्यवाद।
बिल्कुल, हम आप लोगों के पास भी आएंगे। ये तो कुछ चुनिंदे लोग हैं जो लोग की आए हैं। जब आपके ऊपर परेशानी आ रही है तो आप खुद रोड में आए, खुद रोड में आइए। 300-400 लोगों को ये जो नोटिस चिपका है ना, आपके पास भी आएगा, आपकी बारी भी आने वाली है, आने वाली है। तो अपने लिए आपको खुद से लड़ना होगा। हमारे साथ विजय मेवाड़ जी हैं, इनका नाम तो खैर प्रमुखता से चल रहा है आगे। भाई विजय जी, आप बताएं कि क्या कुछ ऐसे लोगों के साथ होना चाहिए और ये लोग जो कर रहे हैं, राजनीति का चेहरा इनके ऊपर लेबल लगा हुआ पूर्व विधायक का, क्या होना चाहिए?
बहुत असमंजस वाली स्थिति है। क्या बोले, अभी बोला हमारे साथियों ने कि क्या होना चाहिए, काफ़ी है, काफ़ी है वो कहना उनका। ये राजनीति तो नहीं हो सकती। वो नीति जो जनता के हित में न हो, जनता के सुख दुख का न हो, वो नीति राजनीति नहीं हो सकती है। राजनीति तो वही है जब कोई मेरा दर्द बांट सके तो वो ही नेता कहलाएगा, जब मुझको दर्द देने वाला है वो मलहम कैसा कहलाएगा।
पेट में आग की बात हो रही है, लोगों के रोजी रोटी को तबाह करने की कोशिश हो रही है। जब नो रोजी रोटी ही तबाह हो जाएगा तो क्या करेंगे? तब भी यही भाषणबाजी करेंगे छोटी छोटी शब्दों में, उग्र तेवर में बताइए वैसे लोगों को।
कोई भाषण नहीं करेंगे, हम रोड पे उतरेंगे। अगर ऐसी बातें होंगी तो अभी सर्वेश जी ने कहा है, अमरेश जी ने कहा है, उस बात को निरर्थक मत लीजिए। ये आवाज़ है पेट की, पूरे सीने से निकली हुई आवाज़ है, इसको कोई दबा नहीं सकेगा।
मैंने रोड में उतर के चैलेंज एकदम।
एकदम करेंगे।
आप सुन रहे हैं ना उग्र तेवर को, और हम आपको बता देते हैं, इन्होंने शायरी और मुहावरे में एक शब्द को कहा, हम भी आपको कह देते हैं कि जब शहर में आग लगती है तो मकानात जल जाते हैं, शहर में आग लगती है तो मकानात जल जाते हैं, और पेट में आग लगती है तो ईमानात जल जाते हैं। तो ईमान को मत जलाइए, रोजगार को प्रभावित मत कीजिए, नहीं तो हम आपको प्रभावित करेंगे। अभी तो कुछ लोग आए हैं, जब रामगढ़ की आम आवाम और खास रोड पर आएगी ना, क्योंकि सबको परेशान कर रहे, सबको चैलेंज कर रहे हैं, तो देखेंगे कि आपका हसर क्या होगा। हमारे साथ संतोष जी हैं, जिनके सभागार में ये आयोजन किया गया है, लोगों के लिए ये चिंतन मंथन हो रहा है। ये सिर्फ इनकी विडंबना, इनकी परेशानी नहीं है, ये परेशानी हर लोगों की है, मेरी भी है, मेरे कैमरामैन की, तमाम लोगों की है। सब लोगों को जागने की जरूरत है और जागना होगा। जी संतोष जी बताएं।
सीओ साहब को हमारे पूर्व विधायक शंकर चौधरी के द्वारा गलत आरोप उन पे लगाया गया है। शंकर चौधरी बोल रहे हैं कि व्यवसाय वर्ग से घूस मांगा गया है, तो वो लाके व्यवसाय वर्ग में किस लोगों ने घूस दिया है उसको खड़ा करे। उनका राजनीतिक स्तर शंकर चौधरी का खत्म हो चुका है, उनका जनाधार खत्म हो चुका है। तो होता क्या है ना कि नेता का सबसे बड़ा गुण होता है कि अगर सौ लोग उसको प्रणाम नहीं करें तो उनका दिन नहीं बीतता है। वो कार्यकर्ता, उनका साथ जनता, कोई समर्थन नहीं है तो वो बौखला गए हैं। इस तरह का उल्टा बयानबाजी कर रहे हैं। हमको उनसे कष्ट है कि आप खुद इस चीज़ को बयान देना कि उनसे मांगा गया है घूस, आप हमारा व्यापारी बंधु का कंधा क्यों इस्तेमाल कर रहे हैं? या तो कोई दिया है तो ला के आप सामने खड़ा करें। एक सीओ इतने अच्छे अधिकारी जो रामगढ़ के विकास के लिए प्रतिदिन प्रयासरत है, उनको आप बेवजह परेशान कर रहे हैं। मैं शंकर चौधरी जी से ये आग्रह करना चाहूँगा कि या तो इस बात को प्रमाणित करें या अपना बयान ये वापस ले, नहीं तो यहाँ सभी समाज, सभी वर्ग के व्यापारी बैठे हुए उनके खिलाफ रोड पे उतर के हम लोग उग्र आंदोलन करेंगे। किसी भी आधार पे रामगढ़ को हम लोग डिस्टर्ब नहीं होने देंगे, जिसके चलते कुछ भी करना हो हम सब तैयार हैं।
माननीय पूर्व विधायक महोदय, संस्कार है हमारे अंदर, इसलिए माननीय तो कहना ही पड़ेगा आपको। माननीय महोदय, छावनी परिषद में सब्जी मंडी का आपने आंदोलन किया, बड़ा मास देखा हमने, तो हमारे NEWSLENS चैनल और हमारी टीम ने आपके पास आकर आपकी खबरों को चलाया। पूरे देश स्तर पर 28 लाख की आबादी ने उस खबर को देखा, समर्थन भी मिला। लोगों ने सोचा कि एक नेता बुजुर्ग जाग गया है, लेकिन ये बुजुर्ग तो लोगों को परेशान करने पे आ गया है। लोगों के ऊपर में घूसखोर, अधिकारी पे घूसखोरी का आरोप लगा के ऐसा बौखला दिया है, नहीं कहते हैं उसको कि एकदम ने आंदोलन किया, बड़ा मास देखा हमने, तो हमारे NEWSLENS चैनल और हमारी टीम ने आपके पास आकर आपकी खबरों को चलाया। पूरे देश स्तर पर 28 लाख की आबादी ने उस खबर को देखा, समर्थन भी मिला। लोगों ने सोचा कि एक नेता बुजुर्ग जाग गया है, लेकिन ये बुजुर्ग तो लोगों को परेशान करने पे आ गया है। लोगों के ऊपर में घूसखोर, अधिकारी पे घूसखोरी का आरोप लगा के ऐसा बौखला दिया है, नहीं कहते हैं उसको कि एकदम मधुमक्खी के खोते में हाथ डाल दिया है और उस मधुमक्खी के काटने से पूरे रामगढ़ के लोग परेशान हो गए हैं। और भी कोई लोग अगर बोलना चाहते हैं, अपना अपने वक्तव्य को बताएँ, बताएँ कि जो लोग मेरे खिलाफ साजिश करेंगे, अपने मेरे बच्चों के खिलाफ, मेरे परिवार और मेरे लोगों के खिलाफ, व्यवसायियों को, आम आवाम और खास उनके रोजगार को बनाता है। हमारी बात मत कीजिए, पूरी रामगढ़, पूरी रामगढ़ परेशान है।
पूरे रामगढ़ के लिए बोल रहा हूँ कि अगर पेट की बात आई तो हर हद, हर चीज़ पे हम लोग तैयार हैं लड़ने के लिए, मारने के लिए, कटने के लिए, रोड पे सोने के लिए, जहाँ भी बोले वहाँ तक वहाँ हम लोग चढ़ेंगे।
आप लोग भाई साहब युवा हैं,
हम लोग यही चाहते हैं कि वो अपना बयान वापस ले और सीओ साहब से रिक्वेस्ट यही करते हैं कि किसी को नोटिस ना करे और आम आदमी को परेशान ना करे।
कहाँ मान रहा है? लगातार तो हम लोग कोशिश कर दिए, हम भी जाके समझा दिए। आपके सांसद महोदय देख रहे हैं ना, सांसद महोदय कह रहे हैं, विधायक आंदोलन कर रही है, विधायक उठा रही है सदन में आवाज, सब लोग, सब लोग आवाज उठा रहे हैं, लेकिन किसी का नहीं सुन रहा है। जवान को बताना पड़ेगा उनको, युवा को।
तो हम लोग रोड पे आएँगे और धरना प्रदर्शन का उपयोग करेंगे।
बिल्कुल। सुरेश, सुरेश जी, मूड़ी हिलाने से काम नहीं चलेगा, बोलना होगा आपको, बताइए आप क्या करेंगे ऐसे लोगों के खिलाफ, क्या करेंगे?
हम लोग कोशिश करेंगे कि इसका समाधान जितना जल्द से जल्द हो, यही मांग करते हैं।
बिल्कुल मांग, मांग कर रहे हैं। यहां पर हमारे साथ कमल बगड़िया जी मौजूद हैं। इनके ऊपर गंभीर आरोप है कि ये सुप्रीम कोर्ट के आदेश का अवहेलना करते हुए व्यवसायीकरण कर रहे हैं बेसमेंट में। क्या इतना गंभीर आरोप आपके ऊपर लगा हुआ है? लोग आपको बड़े अच्छे छवि से जानते हैं, नग, नगर परिषद के ब्रांड एम्बेसडर आपको बनाया गया है और आप इस तरह का काम कर रहे हैं।
जी नहीं, ये वो पूर्व विधायक की राजनीति नहीं है, ये नाश नीति है और ये पूरे वर्ग को नाश करने में लगे हुए हैं। और अगर ये अपना वर्ड अगर वापस नहीं लेते हैं तो हम लोग रोड पर निकलेंगे और विरोध करेंगे, धरना प्रदर्शन करेंगे और लोगों को कहेंगे वक्त कम है, जितना दम है लगा दो। कुछ लोगों को मैं जगाता हूँ, कुछ लोगों को तुम जगा दो। हम लोग रुकने वाले नहीं हैं। अब ये रामगढ़ की जनता जाग गई है और जाग कर काम करेगी, सोई भी नहीं रहेगी कभी भी। उनको अपना शब्द वापस लेना होगा और जनता से माफ़ी मांगनी होगी।
कुछ लोगों को तुम जगा दो, कुछ लोग, कुछ लोगों को मैं जगाता हूं, तुम जगा दो। और मीडिया भी आम जनता को जगा रही है कि ऐसे लोग जो विनाशकारी राजनीति तो कहेंगे ही नहीं, विनाशकारी जो काम कर रहे हैं ना, उसको रोक डाले यहीं पर, नहीं तो आपका हश्र क्या होगा। अभी तक तो सिर्फ और सिर्फ शब्दों की तलवार चल रही है। जब आपके ऊपर लोगों का आक्रोश फूटेगा और सड़क पर यह भीड़ उतरेगा ना, तो क्या हश्र होगा आपका, आप खुद ही जानते हैं। बहुत ही तेज और विवेकशील आदमी है। पूर्व के शंकर चौधरी जी के समर्थक हमारे, उनके पड़ोसी भी हैं, ये भी भाई उसको भजन के शिकार हो गए हैं। क्या कहेंगे आप?
शंकर चौधरी आंदोलनकारी नहीं है, वो विनाशकारी आदमी है। अगर हमारे पेट में लात मारेंगे तो हम उनके पेट में लात मारेंगे।
आग लगी तो बुझाने की कोशिश में कई लोग आए हैं, बहुत सारे लोग। छावनी के उपाध्यक्ष की बात करें, पूर्व उपाध्यक्ष की बात करें, सब लोग इन लोगों के समर्थन में आ रहे हैं। राजीव जायसवाल के द्वारा भी यहाँ पर प्रेस कॉन्फ्रेंस किया गया था, हमने आपको खबरें दिखाई भी थी और उसमें समर्थन सांसद महोदय महेश पोद्दार जी का, रामगढ़ की विधायक का और बिरंचि नारायण जी का भी, विधायक महोदय का भी समर्थन मिल रहा है। राजीव जायसवाल का भी पुरजोर समर्थन है इसमें। बड़ा ही शर्मनाक इस तरह का वाक्य हो रहा है रामगढ़ में। राजीव जी बताएं, आप उग्र छवि के लिए जाने जाते हैं, उग्रता पूर्वक बताएं कि ऐसे लोगों के साथ क्या होना चाहिए।
देखिए, रामगढ़ शहर को कुछ लोग बर्बाद करने में लगे हैं, उनकी मानसिकता हम पूरी नहीं होने देंगे और वैसे लोगों पर सीधे जो है कि तौर पर वैसे लोगों को हम चेतावनी देना चाहते हैं, चाहे वो पूर्व विधायक रहे चाहे कोई भी नेता रहे। अगर राम
फिर चाहे चाहे नहीं करना, खुलासा हो चुका है नाम का भैया, चाहे नहीं बोलना।
माननीय पूर्व विधायक जी जो अवैध इमारत के नाम पर और बेसमेंट के नाम पर जो कार्रवाई करवाने के लिए छावनी परिषद पर दबाव बना रहे हैं, जो आंदोलन कर रहे हैं, उनका आंदोलन बिल्कुल गलत है। अगर रामगढ़ को उजाड़ने की वो कोशिश करेंगे और जो दुर्भावना से ग्रसित होकर अगर कोशिश करेंगे तो वैसे भी लोगों को हम लोग जो है कि सीधे तौर पर मुंहतोड़ जवाब देने के लिए तैयार है। चूँकि रामगढ़ की रक्षा के लिए, रामगढ़ को बचाने के लिए हमको जो काम भी करना पड़ेगा उस काम को करेंगे और वैसे लोगों को मुंहतोड़ जवाब देंगे। वैसे लोगों का 100 साल के बाद नींद खुलना उनके ऊपर एक प्रश्न चिन्ह खड़ा करता है कि 100 साल के बाद उनको आज यह कानून याद आ रहा है। वो इस क्षेत्र में विधायक थे, इस क्षेत्र में लगातार नेता रहे, इतने दिन तक वो क्यों सोए हुए थे? इतने दिनों के बाद जागना उनके ऊपर एक बहुत बड़ा प्रश्न चिन्ह खड़ा करता है। और खास करके छावनी पर
जनता, बड़ी आबादी प्रभावित हो रही है इससे, आम जनता के लिए आपके भी बड़े सारे फॉलोअर्स हैं, क्या कहना चाहेंगे उन लोगों को, क्या करना चाहिए इस मूवमेंट में?
देखिए, जितने भी राजनेता है, जितने भी सामाजिक कार्यकर्ता हैं, इस मुद्दे पर रामगढ़ की जनता के साथ उनको खड़ा होना चाहिए। क्योंकि यह ऐसा मुद्दा है, यह ऐसा विषय है कि अगर इस विषय पर कार्रवाई होती है तो पूरा रामगढ़ बर्बाद हो जाएगा, रामगढ़ वीरान हो जाएगा, रामगढ़ सुनसान हो जाएगा, रामगढ़ में कोई नहीं बचेगा, एक एक बिल्डिंग गिर जाएगा। तो, तो ऐसे लोगों की मानसिकता हम पूरा नहीं होने देंगे। और जितने भी लोग हैं जो समाज के नेतृत्व करता है, समाज के नेता हैं, वैसे लोगों को इस मुद्दे पर आना चाहिए, खुल के आना चाहिए। और छावनी परिषद को भी हम कहना चाहते हैं कि आप इस नोटिस के माध्यम से व्यवसायियों को, आम आदमी को डराने का काम बंद कीजिए। अगर आपका जो है कि इसी तरह का कार्रवाई चलता रहे तो हम लोग जो है निश्चित तौर पर छावनी परिषद के भी विरुद्ध हम लोग संघर्ष का ऐलान करते हैं और उससे भी हम लोग आर पार की लड़ाई लड़ेंगे। किसी भी हाल में रामगढ़ की जनता को परेशान नहीं होने दिया जाएगा। रामगढ़ के लोगों का आ, हम लोग जो है कि परेशानी में उनके साथ हम लोग खड़े हैं।
बिल्कुल, ये राजीव जायसवाल थे जिन्होंने मांग किया है तमाम जनप्रतिनिधियों से, तमाम जनहित के लिए काम करने वाले और जिनके ऊपर, जिनके कंधे पर जिम्मेवारी है नेता का, नेता बनने का, वो सब लोग जो बड़े-बड़े आंदोलनों के लिए मैदान में उतरते हैं, उन सब लोगों की जिम्मेवारी है कि झारखंड की नाक कही जाने वाली रामगढ़ को बचा लें, क्योंकि इसको वीरान और बंजर करने पे कुछ लोग लग गए हैं जिनका नाम सब लोगों ने आपको बताया। वैसे लोगों के खिलाफ आप लोगों का मुंह तोड़ जवाब ही रामगढ़ वासियों को बचा सकता है। तो आप आगे आएं और अपने आम आवाम और खास के लिए लड़ाई लड़ते हुए उन्हें बचाएं।
भाई आप परेशान लग रहे हो, क्या हुआ?
भाई बेटी की शादी है, अच्छा बैंक्वेट हॉल बुक करना है, वो भी कम बजट में। कहाँ मिलेगा?
तो भाई गणपति मैरिज गार्डन है, वहाँ banquet hall, lawn, light work, tent work और रूम्स सारा कुछ 98,000 के पैकेज में मिलेगा।
ये तो बहुत ही रीजनेबल रेट्स में बुक हो रहा है। आप इनकी कॉन्टैक्ट डिटेल्स दे दो मुझे।
इनकी कॉन्टैक्ट डिटेल्स हैं।